हेलो दोस्तों, मैं संदीप आप सबका अपने YouTube channel Gyan RBL में स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि आपके पेपर लगे हुए हैं jailwarden फायरमैन घुड़सवार के। देखिए आज हम लेकर आए हैं बीसवां प्रैक्टिस सेट दोस्तों। किसका है ये? हिंदी का। किसका? हिंदी का। इसके पहले हमने उन्नीस मॉक टेस्ट यानी प्रैक्टिस सेट करवा दिए। अगर आपने नहीं देखा तो आप हमारे प्ले लिस्ट पर जाएंगे, वहाँ पर jailwarden fireman practice set के नाम से आपको मिल जाएगा। वहां पर आपको हिंदी के और जीएस के मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। इसके अलावा हमने टॉपिक वाइज हिंदी के मॉक टेस्ट करवाए, वो भी आप देख सकते हैं। और उत्तर प्रदेश स्पेशल की भी वीडियो चलाया हमने, वहां पर आपको आप जाएंगे तो हमारे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं आज का ये मॉक टेस्ट दोस्तों। ठीक है, बहुत ही अच्छा मॉक टेस्ट है। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? देखिए कौन सी व्यक्तिवाचक संज्ञा है? नदी, गंगा, आम या फिर गाय। देखिए जिस चीज से क्या होता है कि केवल एक ही चीज का बोध होता है उसे आप क्या बोलते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा दोस्तों। तो यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? आपको पता है क्या? गंगा। गंगा एक क्या है? नाम है दोस्तों। ठीक है, देखिए व्यक्तिवाचक और जातिवाचक पहचानने का एक ही आसान तरीका होता है दोस्तों। आप क्या करें, किसी चीज का बहुवचन बना दें। अगर बहुवचन बन जाता है दोस्तों तो वो जातिवाचक हो जाएगा, व्यक्तिवाचक नहीं होगा। व्यक्तिवाचक संज्ञाओं का भी बहुवचन बनेगा नहीं। जैसे नदी का नदियों, आम, गाय का गाय, आम का आम हो, ठीक, तो ये सब बन जाएंगे दोस्तों। ठीक, मगर नदी गंगा का नहीं बनेगा, गंगा का गंगा ही रहेगा, इसलिए गंगा क्या है, एक व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेष है दोस्तों? ठीक है, विशेष से क्या होता है? संज्ञा सर्वनाम को हम विशेष से बोलते हैं दोस्तों। और इनकी विशेषता कौन बतलाता है? अगर क्वेश्चन पूछ ले तो क्या बुलाएंगे? विशेषण। तो देखिए अग्नि क्या है दोस्तों? अग्नि क्या है? ये संज्ञा है। आग क्या है? संज्ञा है दोस्तों, इसीलिए यही क्या हो जाएगा हमारा विशेष हो जाएगा दोस्तों। चलिए अगला है, ईश्वर तुम्हें दीर्घायु दें दोस्तों। अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद कितने? देखिए अर्थ के आधार पर कितने भेद होते हैं दोस्तों? वाक्य के आठ होते हैं और रचना के आधार पर तीन होते हैं, जैसा कि आपको पता होगा, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य दोस्तों। तो अर्थ के आधार पर आठ होते हैं। तो इन इनमें में से कौन सा है दोस्तों? ईश्वर तुम्हें दीर्घ आयु दे, इसमें कौन सा वाक्य है दोस्तों? ये कौन सा वाक्य है ये आपको बताना है। तो देखिए ये क्या है? आपकी इच्छा है। आप क्या है ये आपकी इच्छा है दोस्तों। तो वहां पर क्या होगा? आपका इच्छावाचक वाक्य होगा दोस्तों। तो हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। देखिए प्रश्नवाचक वाक्य में क्या होगा? तुम कहाँ जा रहे हो, ये प्रश्नवाचक हो गया। विस्मयवाचक क्या होगा? वाह कितना अच्छा दृश्य है, ठीक है, तो जिसमें भी विस्मय का चिन्ह लगता है ये क्या होता है? विस्मयवाचक। निषेध में क्या होता है? यहाँ मत खड़े हो, तो ये क्या होगा? निषेधवाचक दोस्तों। चलिए अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग का प्रयुक्त होता है? तो स्त्रीलिंग में कौन सा शब्द प्रयुक्त होता है दोस्तों? ऋतु, हंस, पंडित या फिर आचार्य दोस्तों। बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
कौन सा होगा? तो आपको पता होगा ऋतु क्या होती है दोस्तों, ऋतु होती है दोस्तों, ऋतु वर्षा ऋतु होती है दोस्तों, ऋतु क्या है होती है, इसीलिए क्या हो जाएगा स्त्रीलिंग। हंस का हंसनी होता है, हंस क्या पुल्लिंग हंसनी हो जाएगा। पंडित का पंडिताइन, आचार्य का आचार्य दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में से समूहार्थक शब्द को छांटिए। कौन सा समूहार्थक शब्द है दोस्तों, उसको आपको छांटना है दोस्तों। तो बिल्कुल सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, समवाय दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस क्रमांक में अकर्मक क्रिया है? किसमें अकर्मक क्रिया दोस्तों, ये आपको बताना है। अकर्मक क्या होता है, जिसमें कोई कर्म ही ना हो दोस्तों, वही क्या है, अकर्मक है। वह दिन भर खाता रहा, तो क्या होगा, वह दिन भर खाता रहा, वह रात भर नहीं सोया और वह ही सदा धोता है और उसी ने बोला था दोस्तों। तो इसमें कौन सा अकर्मक क्रिया है दोस्तों? तो 119 का बिल्कुल और बिल्कुल सही ऑप्शन कौन सा जाएगा, वह दिन भर खाता रहा दोस्तों। देखिए ये दिन भर क्या है दोस्तों, ये क्या है, क्रिया विशेषण है दोस्तों, ठीक। चलिए अगला है, किस क्रमांक में वाक्यगत अपादान कारक है? अपादान का होता है जिसमें कोई चीज अलग होती है दोस्तों, ठीक है। देखिए वह बाण से छेदता है, मुझसे कहाँ, मुझ मुझसे कहाँ, कब कहाँ, ठीक दोस्तों। वह सिंह से भीत हुआ, वह शहर गया दोस्तों। तो आपको पता होगा जहाँ कहीं भी डर का भाव होता है, भीत का भाव होता है, भयभीत का भाव होता है दोस्तों, वहां पर अपादान होता है। वह सिंह से भीत है दोस्तों। देखिए अगर कोई बच्चा शेर से डर रहा तो उसके पास नहीं जाएगा, उससे क्या होगा, अलग होने की कोशिश करेगा, और अलग के मामले में अपादान कारक ही होता है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस क्रमांक में वाक्यगत सही विराम चिन्ह है दोस्तों? किसमें क्या है, सही विराम चिन्ह है, इसके बारे में आपको बताना है। नारी तुम केवल श्रद्धा हो, बिल्कुल सही दोस्तों यही है। देखिए क्या है, यहाँ पे पूर्ण विराम होना चाहिए और ये बिल्कुल सही ऑप्शन है दोस्तों, ठीक है। अगला देखते हैं, मैं कब कब कहाँ मैं लखनऊ जाऊंगा। देखिए यहाँ पर क्या होगा, आपका ये चिन्ह नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। तो ये क्या है, गलत है दोस्तों, ठीक है। बाकी सब गलत आपको मिलेंगे, केवल और केवल हमारा ए ऑप्शन ही बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस क्रमांक में शब्द युग्म का सही शब्द अर्थ भेद है दोस्तों? तरणी तरणी नौका और सूर्य दोस्तों, तरण तरणी नौका और सूर्य दोस्तों, ये क्या है, सही है, गलत है दोस्तों, ठीक है। तरणी देखिए तरणी मतलब क्या होता है सूर्य, और तरणी मीन्स होता है नौका दोस्तों, ठीक है। अनल अनिल, अनिल अनल मीन्स क्या होता है दोस्तों, आग, और अनिल मीन्स क्या होता है, हवा दोस्तों, ठीक है। तो ये भी आपका गलत है, इसमें हवा और अग्नि का रखा दोस्तों, ठीक। तो ये भी क्या है, बिल्कुल और बिल्कुल गलत है मेरे दोस्तों। देखिए मरी मरीच और मरीची दोस्तों, ये बिल्कुल सही है, बिल्कुल और बिल्कुल सही है दोस्तों, हमारा सी ऑप्शन ही सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस क्रमांक में वाक्य में निजवाचक सर्वनाम, देखिए निजवाचक जो खुद के लिए होता है उसका पता लगाओ, इसमें नहीं है दोस्तों। जिसकी लाठी उसके में ये क्या है, संबंधवाचक है। सब काम मैं अपने आप करूंगा दोस्तों, ये देखिए अपने आप कर लूंगा दोस्तों, ये क्या है, खुद के लिए बोला जा रहा है दोस्तों कि मैं अपने आप कर लूंगा, तो यहीं पर आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही, निजवाचक सर्वनाम दोस्तों। ठीक, तो क्या हो जाएगा हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए अगला है, तेज गर्मी में चलने के कारण वह हो गया, क्या हो जाता है? निश्चेतन, निर्जीव, मृत या फिर अचेतन। तो आपको पता होना चाहिए कि गर्मी में क्या होगा दोस्तों, कोई अचेतन हो जाएगा। अचेतन क्या होता है? बेहोश को बोलते हैं दोस्तों, मूर्छा हो जाना। ठीक है, तो यहाँ पर अचेतन भर दिया जाएगा, तो हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा। देखिए कई दर्शकगण, ये देखिए आपके यूपीएसआई क्वेश्चन है, कई दर्शकगण में विशेषण है। देखिए कई दर्शकगण, देखिए यहाँ पर गिना जा रहा है दोस्तों, गिनने की कोशिश की जा रही है मगर क्या है, गिन नहीं पा रहे हैं। तो क्या होगा, देखिए पहली चीज कई है अनिश्चित हो जाएगा, और दूसरी चीज क्या है, गणनावाचक है, क्या है तो संख्यावाचक दोस्तों, तो अनिश्चित संख्यावाचक हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन बिल्कुल राइट, अनिश्चित संख्यावाचक दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारा, मक्खी शब्द का तत्सम रूप है दोस्तों, कौन सा है? मक्खी शब्द का तत्सम रूप क्या होगा? तो आपको पता होगा क्या हो जाना चाहिए, मच्छिका दोस्तों। क्या होगा? मच्छिका। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है, कौन सा शब्द हिंदी वाला नहीं है दोस्तों? तो बिल्कुल सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, साई। यही क्या है हमारा हिंदी का शब्द नहीं है। चलिए अगला है, जंगम का विलोम का होगा। देखिए वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ऐसे ही विलोम शब्द आपके एग्जाम में पूछाते हैं। तो जंगम का क्या होगा दोस्तों? स्थावर। क्या होगा जंगम का? स्थावर दोस्तों। चलिए अगला है कि निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य होगा। शुद्ध वाक्य कौन सा होगा ये आपको बताना है कि उनतीस का बिल्कुल शुद्ध वाक्य कौन सा होगा। मेरे पास, मेरे घर के पास एक हलवाई की दुकान है। देखिए एक हलवाई की दुकान नहीं होती दोस्तों, ठीक है, एक हलवाई की दुकान है दोस्तों, ठीक है। अगला है, मेरे घर के पास एक हलवाई की दुकान स्थित है, ये भी गलत है दोस्तों। मेरे घर के पास एक हलवाइयों की दुकान स्थित है, गलत है दोस्तों। मेरे घर के पास हलवाई की एक दुकान है दोस्तों, ठीक है, एक हलवाई की दुकान नहीं होती, हलवाई की एक दुकान होगी दोस्तों, ठीक है। देखिए एक हलवाई की दुकान थोड़ी, एक हलवाई की दुकान थोड़ी होती है, हलवाई की एक दुकान होगी, ठीक है। तो ये हमारा डी ऑप्शन ही सही होगा। चलिए अगला है, थोड़ा नपा तुला भोजन करने वाला को क्या बोलते हैं? जो आप एकदम से मतलब बिल्कुल नपा तुला भोजन करता हो, ज़्यादा भोजन ना करता हो दोस्तों, उसको क्या बोलेंगे? मितव्ययी या मितव्यय या फिर मिताहारी या मित्रा मितहारीन दोस्तों। कौन सा सही होगा हमारा ऑप्शन दोस्तों? तो 130 का बिल्कुल सही ऑप्शन क्या होगा? मितहारी दोस्तों। मिताहारी बोलते हैं जो थोड़ा सा भोजन करे एकदम से जिंदा रहने के लिए दोस्तों। चलिए अगला है कि किस क्रमांक में सही संधि विच्छेद का उदाहरण है दोस्तों। बिल्कुल सही संधि विच्छेद कौन सा होगा ये आपको बताना है। शिशुधन एक, शिशु एक के दोस्तों ये क्या हो जाएगा हमारा? वृद्धि संधि, बिल्कुल। गौधन इंद्र गवेंद्र गलत है दोस्तों, ठीक है, बिल्कुल गलत है। षटधन मुख षणमुख, ठीक दोस्तों, तो क्या होगा, है ना, तो इसमें कौन सा सही क्या है, तो हमारा ए नंबर बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जिस समास का कोई पद प्रधान नहीं होता दोस्तों उसे क्या कहते हैं? तो आपको पता होना चाहिए जिसका कोई भी पद प्रधान नहीं होता उसको हम बहुव्रीहि समास कहते हैं, जिसमें तीसरा पद प्रधान होगा या फिर दोनों पद अप्रधान होंगे। इस तरह से भी क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा दोस्तों, ठीक है। आप पता होना चाहिए तुम्हें द्वंद्व में क्या होता है, द्वंद्व में दोनों पद प्रधान हो जाएंगे दोस्तों। कर्मधारय में क्या होता है, विशेष विशेषण संबंध होगा और अंतिम पद प्रधान होगा। द्विगु समास में क्या होता है, पहला पद संख्यावाचक होगा ठीक दोस्तों, तो ये चीजें आपको याद कर लेनी। चलिए अगला है, मछली का पर्यायवाची क्या है? मछली का पर्यायवाची क्या होता है दोस्तों? मीन। आपने सुना मीन, मत्स्य, है ना, ये क्या है? मछली के पर्यायवाची। देखिए मार्तंड किसका है? सूर्य का है दोस्तों, ठीक है। वारिद किसका है? बादल का। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तो क्या हो जाएगा? मछली का मीन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है, जो भाव मन में केवल अल्पकाल तक संचरण करके चले जाते हैं उन्हें क्या बोलते हैं दोस्तों? तो उन्हें हम क्या बोलते हैं? संचारी भाव। क्या बोलते हैं? जो थोड़े समय के लिए होते हैं दोस्तों, संचारी भाव। और इनकी संख्या कितनी है? तैंतीस है, ठीक। आचार्य मुनि के द्वारा, भरत मुनि के द्वारा इन्हें क्या बोला गया है? पानी में उठते हुए बुलबुले। जिस प्रकार से पानी में उठने वाले बुलबुले थोड़े समय के लिए आते हैं और अपने आप स्वतः विलुप्त हो जाते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं? संचारी भाव बोलते हैं। और उनकी संख्या उन्होंने तैंतीस ही बताई दोस्तों, ठीक है। देखिए स्थायी भाव क्या होते हैं? ये शुरू से लेकर आखिरी तक होते हैं दोस्तों, और इनकी संख्या कितनी है? नौ। जितने रस हैं उतने स्थायी भाव हैं दोस्तों। आपको पता है रस तो टोटल अगर कुल रसों की संख्या पूछते हैं, आधुनिक में कुल रसों की संख्या कितनी है? ग्यारह है, तो ग्यारह स्थायी भाव भी हो जाएंगे। और ऐसे अगर पूछता है कितने रस हैं दोस्तों, तो आपको नौ ही बताना है, ग्यारह नहीं बताने हैं दोस्तों। चलिए अगला है, छंद शास्त्र में दशाक्षर किसे कहते हैं? छंद शास्त्र में दशाक्षर किसे कहते हैं दोस्तों? तो बिल्कुल सही ऑप्शन क्या होगा? ला और गा वर्णों को दोस्तों क्या बोलते हैं? दशाक्षर। चलिए अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल में कौन सी संज्ञा है दोस्तों? तो राज्यपाल में कौन सी संज्ञा होगी दोस्तों? आपको पता होना चाहिए, जो भी कोई जैसे प्रधानमंत्री, राज्यपाल, ठीक है, मुख्यमंत्री, इन सबों में क्या हो जाएगा दोस्तों? जातिवाचक संज्ञा, ठीक, क्या हो जाएगा? जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। ये बिजनेस टाइप के दोस्तों जो भी ये पद होते हैं दोस्तों, इनमें क्या होता है? जातिवाचक संज्ञा मान लेते हैं। अगला है पारा ना उतरना दोस्तों, सही मुहावरे का अर्थ क्या होगा? हद कर देना या घमंड दिखाना या अशांत होना या फिर शांत होना दोस्तों। इसका मतलब क्या होगा? पारा न उतरना मतलब क्या होता है? अशांत होना। चलिए अगला है, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, ऐसा कुछ होता है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा मुहावरे का? कंगन पहनने से सुंदरता बढ़ती है, बिल्कुल गलत होगा। जहां पे कंगन होगी वहां तो कोई गलत ही होगा दोस्तों। तो ये देखिए कंगन वाले शब्द ही काट देंगे दोस्तों, तो हमारा क्या होगा? प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती दोस्तों, ठीक। तो यही होता सही था, ठीक। तो दोस्तों इसका आपको पता होना चाहिए कि जहां पर जो चीज होती है वो उससे रिलेटेड नहीं होती, तो कंगन वाले ऑप्शन से हम काट देंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा? अगला क्वेश्चन है, पुल्लिंग परिवर्तन का सही विकल्प है। देखिए सम्राज्ञी सम्राट का बिल्कुल सही, ठकुराइन ठाकुर नहीं ठाकुर होना चाहिए, ठाकुर का ठकुराइन होना चाहिए, कवित्री कवि का कवि गलत लिखा दोस्तों, इस तरह से होगा। राज रानी राजा का दोस्तों बिल्कुल गलत है, ये तीनों गलत है। आपको पता है सम्राज्ञी सम्राट का, तो सम्राट का स्त्रीलिंग क्या होगा? सम्राज्ञी होगा, ये बिल्कुल और बिल्कुल सही है। अगला है, नृप नीचे दिए गए विकल्पों में से किस शब्द का समानार्थी शब्द है दोस्तों? नृप किसका समानार्थी शब्द है दोस्तों? आपको पता होना चाहिए नृप क्या होता है दोस्तों? राजा का होता है। तो भूप और महीप ये किसके होते हैं? राजा के पर्यायवाची होंगे दोस्तों। चलिए बिल्कुल सही। अगला है, ब्राह्मी में किस लिपि की उत्पत्ति हुई है दोस्तों?
ब्राह्मी से किस लिपि का उत्पत्ति हो दोस्तों? आपको पता होगा ब्राह्मी सबसे प्राचीन लिपि है दोस्तों, और ब्राह्मी से ही हमारी हिंदी वाली लिपि यानी देवनागरी लिपि का विकास हुआ है दोस्तों। तो याद रखेंगे, अगर क्वेश्चन पूछता है देवनागरी लिपि में क्या लिखा था तो हिंदी लिखी आती है दोस्तों, और इसी का विकास किससे हुआ है? ब्राह्मी लिपि से दोस्तों। गुरुमुखी किससे लिखी आती है दोस्तों? गुरुमुखी में पंजाबी भाषा लिखी आती है दोस्तों, और गुरुमुखी के आविष्कारक कौन है? गुरु अंगद देव। कौन दोस्तों? गुरु अंगद देव। चलिए अगला क्वेश्चन है एक सौ बयालीस छियालीस नंबर तक। देखिए गद्यांश दोस्तों, इसको पढ़ना है आराम से, और दोस्तों पढ़ने लगेंगे बहुत समय लगेगा, इसलिए हम धीरे धीरे दिखाते आते हैं आपको। इसको आपको क्या करना है, स्क्रीनशॉट लेना है या फिर धीरे धीरे इसको बैक करके आपको देखना है, फिर इसके आंसर भी आपको ही करने हैं दोस्तों। अगला है महात्मा गांधी जिस सिद्धांत के प्रवर्तक थे वह सिद्धांत है। महात्मा गांधी किस सिद्धांत के प्रवर्तक थे दोस्तों? तो देखिएगा यहाँ पर आप देखेंगे तो वो एक ही शांति, देखिए संसार में सब कुछ शांति का एक ही रास्ता है जो अहिंसा और आत्मवाद। तो हमें पता चल जाता है क्या, अहिंसा और आत्मवाद के प्रवर्तक थे। तो देखिए इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, अहिंसा और आत्मा। देखिए इस तरह से आप लोग ढूंढ लेना, नहीं हम ढूंढने पर चलेंगे बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, वीडियो बहुत लंबा चला जाएगा। अगला है किसी सिद्धांत को ना मानने का सबसे बड़ा कुपरिणाम ये है कि, तो क्या होगा सबसे बड़ा कुपरिणाम क्या होगा दोस्तों? इसका बिल्कुल सही ऑप्शन क्या हो जाएगा ए नंबर, उस सिद्धांत का कभी कार्यान्वयन ना होना दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन, हमारे पैर लड़खड़ाते हैं क्योंकि हम क्या हैं दोस्तों? क्योंकि हम क्या हैं तो लक्ष्यहीन और दिशाहीन, हमारा कोई लक्ष्य नहीं है, कोई दिशा नहीं। जैसे कि आप अभी किस लक्ष्य से दोस्तों तैयारी कर रहे हैं कि आप jailwarden में एक वैकेंसी पा, पा सके दोस्तों, ठीक है। तो ये एक अच्छा लक्ष्य होना चाहिए, तभी हमारे पैर नहीं लड़खड़ाएंगे दोस्तों। अगर हमारा लक्ष्य नहीं है कोई सा भी कि हम कोई भी वैकेंसी पा जाएं, कोई भी नौकरी पा जाएं, ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला, ठीक दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अहिंसा एवं सत्य के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा है दोस्तों। तो सबसे बड़ी बाधा क्या होती है अहिंसा एवं सत्य के मार्ग में दोस्तों? आपको बता दें बिल्कुल सही ऑप्शन का हो जाएगा हमारा डी नंबर, सत्य मार्ग की दुर्गमता बहुत ही कठिन होती है दोस्तों, दुर्गम होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है लेखक के मत में विश्व में सुख समृद्धि और शांति स्थापित हो सकती है दोस्तों, किस प्रकार से, ये आपको बताना दोस्तों। बिल्कुल सही ऑप्शन क्या हो जाएगा 146 का हमारा बी नंबर, अहिंसा और आत्मवाद द्वारा, ये महात्मा गांधी का सिद्धांत भी है दोस्तों। अगला है श्रीलाल शुक्ल को उनकी किस कृति के लिए व्यास सम्मान प्रदान किया गया दोस्तों? तो श्रीलाल शुक्ल के बारे में आप लोग जानते होंगे, उनको किस कृति के लिए व्यास सम्मान दिया गया दोस्तों, ये आपको बताना है, ठीक है। बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। चलिए इस बताइए, विश्रामपुर का संत या आदमी या फिर टूटती सीमा, सीमाएं टूटती हैं या फिर अज्ञातवास, तो किसके लिए? तो दोस्तों आपको पता होगा विश्रामपुर का संत इनकी रचना है दोस्तों, जिसके लिए इन्हें दिया जा चुका है दोस्तों, ठीक है। विश्रामपुर का संत, इसके लिए इन्हें श्रीलाल शुक्ल को 1999 में व्यास सम्मान दिया गया। कब? 1999 में। चलिए अगला क्वेश्चन है संस्कृत के चार अध्याय किसकी रचना है दोस्तों? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि संस्कृत के चार अध्याय किसकी रचना। देखिए ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। तो किसकी है? रामधारी सिंह दिनकर, भगवती शरण वर्मा दोस्तों, उसके बाद माखनलाल चतुर्वेदी या सुभद्रा कुमारी चौहान दोस्तों। तो 138 का बिल्कुल सही ऑप्शन का जाएगा Ramdhari Singh Dinkar, very very important, इसको हम याद कर लेंगे। अगला है अज्ञेय जी को किस कृति पर कौन सा पुरस्कार? भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको पता होगा किसके लिए, कितनी नाव में कितनी बार के लिए इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया 1978 में। दोस्तों ये क्वेश्चन तो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जितने भी ज्ञानपीठ पुरस्कार मिले, चाहे वो सुमित्रा नंदन पंत को पहला मिला हो चिदम्बरा के लिए, या रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी के लिए, महादेवी वर्मा को यामा के लिए, ये चार रचनाएं बहुत ज़्यादा फेमस हैं, इनको आप रट लेंगे दोस्तों, ये क्वेश्चन में जरूर आएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मैथिली शरण गुप्त जी की रचना नहीं है दोस्तों? तो कौन सी रचना जो है मैथिली शरण गुप्त जी की नहीं है? तो कौन सी नहीं है? कादम्बरी। किसकी है? बाणभट्ट की कादम्बरी है दोस्तों, ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए अब देखिए इसी प्रकार क्वेश्चन अगर आप चाहते हैं, देखिए आप हमारे प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की क्लास मिल जाएगी, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसके अलावा देखिए हिंदी के टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट आप जाइए, टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट मिलेंगे हर एक चैप्टर का अलग अलग, यहाँ पे जाइए बिल्कुल अच्छे से देखिए। और देखिए जेलवार्डन फायरमैन घुड़सवार के और भी मॉक टेस्ट हमने जो करवाए दोस्तों यहीं पर आपको मिल जाएंगे, टोटल बीस हम करवा चुके हैं, तो जाइए जरूर देखिए। हिंदी की मैराथन क्लास, अगर हिंदी में कोई प्रकार की दिक्कत है तो आप यहाँ पर जाइए देखिए मैराथन क्लास देखिए, सारी दिक्कतें दूर हो जाएंगी। इसके अलावा आप उत्तर प्रदेश स्पेशल की भी क्लासेस देख सकते हैं, यहीं पर आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। चलिए थैंक यू, धन्यवाद। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले चैनल, बेल आइकन जरूर प्रेस करना, जिससे कि जो भी वीडियो की नोटिफिकेशन होगी आप तक आसानी से पहुंच सके। थैंक यू, धन्यवाद।